अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आ, जैसे कि पिछली वीडियोस में मैंने आपके साथ शेयर किया था तीन इशारिया पाँच मरले का घर और पाँच मरले का घर बनाना हो तो उसकी कॉस्ट कितनी आती है। आज आपके साथ मैं शेयर करूंगा दस मरले का घर बनाना हो तो उसकी कॉस्ट कितनी आती है। सबसे पहले तो आप लोगों का बहुत शुक्रिया, बहुत thank you, आपने मेरी वीडियोस को लाइक किया और उसको शेयर किया और सब्सक्राइब किया, आ, क्योंकि बहुत सारे लोगों ने जो है वो मैसेज किए, कॉल्स की, तो उसके लिए मैं बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हूँ आपका। आ, फ्रेंड, जैसे तो आप जैसे कि आप जानते हैं कि मैं दुबई बेस्ड हूँ, दुबई में हाई राइज बिल्डिंग डिज़ाइन करता हूँ और एम ई पी इंजीनियर हूँ। मुझे इधर बारह साल हो गए हैं। तो मेरा जो नॉलेज है मैं आपके साथ शेयर करता हूँ इस यूट्यूब चैनल के ज़रिए। तो जितना भी नॉलेज मेरे पास है मैं कोशिश करता हूँ आपके साथ शेयर करूँ। तो चलते हैं आज के टॉपिक की तरफ। आ, जैसा कि आप देख रहे हैं कि आज आपके साथ मैं दस मरले का घर का अगर बनाना हो तो उसकी कॉस्ट कितनी आएगी वो शेयर करूँगा। फ्रेंड्स, अगर दस मरले का घर का साइज़ thirty five feet by sixty five feet हो तो उसका अगर कवर्ड एरिया जो है वो तीन हज़ार एक सौ स्क्वायर फीट बने, ग्राउंड फ्लोर, फर्स्ट फ्लोर और ममटी, ये स्टैंडर्ड साइज़ जो है ये उसकी स्क्वायर फीट है। तो अगर उसका उसकी कॉस्ट कितनी आएगी तो वो मैं आपको आज बताऊंगा। इसके अंदर मैंने जो पिछली वीडियो है उस इस पिछली वीडियो की निस्बत इस वीडियो के अंदर मैंने कुछ डिटेल और ऐड की हैं ताकि आप और समझ सकें कि कॉस्ट कहाँ पे हम सेव कर सकते हैं और कितनी कॉस्ट आ सकती है, वो भी मैं आपको आगे चल के बताऊँगा। तो आपको मैं जूम कर दूँ ताकि आप लोग इसको खुद भी रीड कर सकें। जी तो फ्रेंड्स आ, तो फ्रेंड जैसा कि आप देख रहे हैं, सबसे पहले जो है वो हमारे पास बहुत इंपॉर्टेंट होता है ब्रिक्स। ब्रिक्स कितनी चाहिए वो जो है वो आप देख सकते हैं कि दस मरले के घर अगर बनाना हो तो इसके लिए जो है वो आपको ब्रिक्स चाहिए तकरीबन बाई बयासी हज़ार, यानी कि एटी टू थाउजेंड, और ग्यारह रुपये की एक ईंट हो तो नौ लाख दो हज़ार उसकी कॉस्ट आती है। इसी तरह आपको सैंड है वो सात हज़ार क्यूबिक फिट चाहिए, इक्कीस रुपये अगर उसका रेट हो तो आपको एक लाख सैंतालीस हज़ार की पड़ेगी। फिर इसके बाद सीमेंट है, आपको टोटल घर के अंदर नौ सौ बोरियाँ सीमेंट की चाहिए, पूरी नौ सौ बोरियाँ चाहिए सीमेंट की। आ, इसके अंदर जो है वो हर चीज़ कवर्ड हो जाती है, तो उसकी कॉस्ट आपकी आएगी चार लाख सत्तर हज़ार। इसी तरह ग्रेवल है जो आपको बजरी जिसको कहते हैं, फर्श के अंदर, लेंटर के अंदर, किसी भी जगह के पूरे घर के अंदर तकरीबन आपकी दो हज़ार पाँच सौ क्यूबिक फिट आएगी, तो ये आएगा कॉस्ट एक लाख बानवे हज़ार पाँच सौ। इसी तरह स्टील है, चार इशारिया दो टन जो है आपको टोटल सरिया चाहिए होगा दस मरले के घर में, तो अगर एक टन जो है वो ग्यारह एक लाख सोलह हज़ार है तो आपकी जो कॉस्ट बनती है चार लाख सतासी हज़ार बनती है सरिये के हिसाब से। इसी तरह जो इलेक्ट्रिकल की फिटिंग का जो लेंटर के अंदर, दीवार के अंदर जो खर्चा आएगा उसकी फिटिंग वगैरह तकरीबन ऑल टुगेदर, जिसके अंदर थोड़ा बहुत सीलिंग के जो बॉक्स वगैरह होते हैं हर चीज़, वो तकरीबन आपकी पैंतीस हज़ार की आ जाएगी।
इसी तरह आपको जो मिक्स सैंड होती है जिसको कसू बोलते हैं वो आपको चाहिए होगा 2000 क्यूबिक फिट। तो तीन फीट अगर डेप्थ हो तो उसकी कॉस्ट आएगी सेवेंटी थाउजेंड। अगर चार फुट है तो आप दस से बारह हज़ार और ऐड कर लें, ठीक है। और इसी तरह रोड़ा जो है वो सात सौ क्यूबिक फिट चाहिए, छत्तीस रुपये अगर पर क्यूबिक फिट हो तो वो आपको पच्चीस हज़ार दो सौ का पड़ जाएगा। इसी तरह जो गांठें हैं, मैंने तकरीबन बारह दरवाजे ट्वेल्व बाई ट्वेल्व मैंने कंसीडर किए ऊपर नीचे सारे डाल के, तो चौबीस चौबीस या पच्चीस जो गांठें बनती हैं तो वो अगर आपकी जिस्से की जो चुगाठ हो, जो जिस्ता है उसको जंग नहीं लगता, उसकी कॉस्ट आएगी पैंसठ हज़ार। इसी तरह टाइल्स है दो हज़ार आठ सौ चालीस स्क्वेयर फीट आपको चाहिए होगी टाइल पूरे घर में। अगर उसकी पर स्क्वेयर फीट कॉस्ट वन एटी सिक्स हो तो आपको चाहिए पाँच लाख अट्ठाईस हज़ार की टाइल्स। इसी तरह मार्बल है इकतालीस हज़ार छः सौ का। सीढ़ियों का मार्बल इसमें शामिल नहीं है क्योंकि वो आ जाता है फिनिशिंग के अंदर। ये वो मार्बल है जो आपका किचन और इधर उधर यूज़ होगा, ये वो मार्बल है जो विंडोज़ की, विंडोज़ के ऊपर आप लगाएंगे, ये वो मार्बल है सारा। इसी तरह डोर्स जो हैं टोटल आपका लकड़ी का खर्च, डोर्स का खर्चा दो लाख बीस हज़ार। इस तरह विंडोज़ जो हैं एल्यूमिनियम विंडो एक लाख पचहत्तर हज़ार। फिर जो डेकोरेटिव ग्रिल्स आती हैं उसका एक लाख पैंतालीस पैंतालीस हज़ार। और इसके लेबर चार्जेस आपके बनते हैं तकरीबन ग्यारह लाख सोलह हज़ार रुपये बनेंगे, सही है। और अगर grey structure की पूरी कॉस्ट अगर निकाली जाए तीन हज़ार एक सौ स्क्वायर फीट कवर्ड एरिया के हिसाब से, तो आपकी वो कॉस्ट बनती है तकरीबन छियालीस हज़ार छियालीस लाख छब्बीस हज़ार सात सौ चालीस रुपये। इसी तरह जो फिनिशिंग है उसके अंदर आपकी लाइटिंग, पेंट, हर किस्म का जो अंदर फिनिशिंग है वो आपकी कॉस्ट तकरीबन चौवालीस लाख बनेगी और उसकी लेबर आएगी दो लाख पचास हज़ार। इसी तरह आपकी टोटल कॉस्ट आ जाएगी तकरीबन बानवे लाख छिहत्तर हज़ार सात सौ चालीस रुपये। तो फ्रेंड ये था आज का दस मरले का घर का नक्शा, घर की CONSTRUCTION COST। उम्मीद है आपको समझ आई होगी और अगर आपको और भी कुछ क्वेश्चन हो तो आप मुझे जो है मैसेज कर सकते हैं और आप, आप जो है मुझे रिप्लाई कर सकते हैं मेरे EMAIL के ऊपर। तो आप इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। इंशाअल्लाह ताला जो है वो एक नेक्स्ट टाइम एक नई वीडियो के साथ मिलेंगे। वो मैं कोशिश करूँगा कि एक कनाल की वीडियो बनाऊँ।